चौदह मुख्यमंत्री हो गए हैं इक्कीस साल में। इतना बड़ा झूठ हमारे साथ, इतनी बड़ी ठगी की गई है राजनीतिक तौर पर। आज तक रोजगार की कोई नीति नहीं बनी है। आज एक सीट से भाजपा वाला कांग्रेस में सम्मिलित हो रहा है, कांग्रेस वाला भाजपा में सम्मिलित हो रहा है।
क्या चुनाव के बाद ऐसे कुछ समीकरण बन सकते हैं कि आप कांग्रेस के साथ या बीजेपी के साथ जाएं, ऐसा कुछ सोचा है आपने?
बिल्कुल सोचा है, हम नहीं जाएंगे, न दारू से न नोटों से, हम जीतेंगे वोटों से।
In association with Kutumb app.
तकनीक ग्रुपों से पाइए छुटकारा, आपके संगठन का अपना ऐप कुटुंब एप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Lallantop. हम Uttarakhand में हैं, Uttarakhand की राजधानी देहरादून में, और बात करने आए हैं एक विशेष व्यक्ति से जो Uttarakhand की राजधानी है। जब से ये राज्य बना, अधिकतर बीजेपी, कांग्रेस जैसे राष्ट्रीय दलों के इर्द गिर्द घूमती रही है। नेशनल मीडिया में और प्रमुख रूप से इन्हीं दलों का नाम सुनाई देता है। परंतु एक और दल है जिसका नाम है उत्तराखंड क्रांति दल। ये वो दल है जिसको इस राज्य के गठन और उसके आंदोलन के लिए जिसने इसको लीड किया, इसका नाम आता है। और वर्तमान में इस दल के पास अभी विधानसभा में कोई सीट नहीं है, परंतु कोशिशें जारी हैं ऐसा वो कहते हैं। तो हमने सोचा उनके अध्यक्ष से मिलें, श्री Kashi Singh Airy जी, और जानने की कोशिश करें कि इस बार उत्तराखंड क्रांति दल क्या कोशिशें कर रहा है, क्या उनकी रणनीति है, किन-किन सीटों पर उनकी नज़र है और उनके आगे का प्लान क्या है Uttarakhand के लिए। तो हम बात करना शुरू करते हैं। सर नमस्ते, आपका स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद भैया, धन्यवाद।
अ, सर पहला क्वेश्चन तो मेरा इसी से है कि उत्तराखंड क्रांति दल की जो शुरुआत है वो Uttarakhand राज्य के गठन और बैकग्राउंड वो रहा उसका, बीजेपी कांग्रेस का बैकग्राउंड उससे नहीं जुड़ा रहता, वो नेशनल पार्टीज हैं। थोड़ा सा हमें ये बताइए, जिस प्रकार सिक्सटीज़ में भाषा के आधार पर राज्यों का गठन हुआ, Uttarakhand की राज्य की मांग थी वो भी बहुत पुरानी है, इसके पीछे की सोच क्या थी कि किस क्या वो सवाल था जिसकी वजह से एक Uttarakhand अलग राज्य की मांग शुरू हुई और खड़ी हुई, और आप लोगों ने, आप उसके फाउंडिंग मेंबर हैं, आपने भी उसकी शुरुआत की, कैसे शुरू हुआ ये?
देखिए, पहली बात तो मैं आपको थोड़ा करेक्ट कर दूं। आपने कहा Uttarakhand की राजधानी, ये वो Uttarakhand की परमानेंट कैपिटल नहीं है। देहरादून अस्थाई राजधानी है। 2000 में जब राज्य बना था 9 नवंबर को, तो इसको अस्थाई राजधानी कहा गया था। और ये भारत सरकार ने ये जियो जारी किया था कि चुनी चुनी हुई विधानसभा परमानेंट कैपिटल यानी स्थायी राजधानी का चयन करेगी। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि 21 साल होने के बाद भी और चार विधानसभाएं हमारी चली गई हैं 2002 से लेकर 2000 ये बाईस पाँचवा विधानसभा चुनाव हो रहा है और अभी तक राजधानी का मसला हल नहीं हुआ है। इससे बड़ी दुर्भाग्य की बात क्या है। अब आपका सवाल है कि पृथक Uttarakhand राज्य की मांग क्यों उठी? जब पहला राज्य पुनर्गठन आयोग बना था उसी वक्त ये मांग हम लोगों ने उठाई थी, हमारे बुजुर्गों ने उठाई थी कि हम Uttar Pradesh के साथ हमारा राज्य सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक स्थिति नहीं मिलती है, भौगोलिक स्थिति नहीं मिलती है, इसलिए इस बहुत बड़े प्रदेश के साथ एक पीछे से जैसे ट्रॉला होता है जो कार के जीप के पीछे, तो उस तरह से ये हो जाएगा, इसलिए इसको अलग किया जाना चाहिए। वो पुनर्गठन आयोग नहीं माना और उसमें एक के एम पणिक्कर थे सदस्य जो साउथ इंडिया से आते थे, उन्होंने नोट ऑफ डिसेंट लगाया था कि मेरी बात, मैं अपनी बात कहना चाहता हूं कि Uttar Pradesh के साथ रहकर Uttarakhand का विकास नहीं हो सकता है, ये बिल्कुल सेपरेट एंटिटी है, इसकी सामाजिक, भौगोलिक, आर्थिक स्थिति बिल्कुल अलग है, फ़र्क है, इसलिए इसको अलग राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए था, ये मेरा मानना है। तो इस तरह से वो बात आई और अलग मांग, राज्य की मांग हमने क्यों की? इसलिए कि Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य में हमारे यहाँ का भौगोलिक परिस्थिति बिल्कुल फ़र्क है, सामाजिक परिस्थिति बिल्कुल फ़र्क है, भाषाई स्थितियाँ भी फ़र्क हैं और सांस्कृतिक स्थिति भी फ़र्क है। ये चार पांच कारण होते हैं जिससे एक राज्य का गठन किया जा सकता है, जिसको नहीं माना गया। उस अल्टीमेटली हमको इस राज्य के को प्राप्त करने के लिए बड़ा आंदोलन करना पड़ा। आप जानते हैं कि बयालीस से ज़्यादा लोगों ने शहादत दी, हज़ारों लोगों ने जेल की यात्राएं सही, तमाम सारे आ, ये सारे हुए। उसके बाद तब भारत सरकार को मजबूर होकर हमें राज्य का दर्जा देना पड़ा। और राज्य का दर्जा देने के बाद, जैसा मैंने कहा, राजधानी राजधानी का मसला इक्कीस साल तक सॉल्व नहीं हुआ है। हमारे इस राज्य की मांग के पीछे ये था कि हमारे यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, पलायन ज़्यादा है और यहाँ के जो लोगों की आमदनी का जरिया है वो बिल्कुल नहीं के बराबर है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है ज़्यादातर, 85 परसेंट इलाका जो है हिली इलाका है इस Uttarakhand में। तो वहाँ के लोगों के पास ना तो कॉमर्स है, न खेती है और न कोई दूसरा धंधा है। तो नौकरी का, रोज़गार का ज़रिया होता है नौकरी, वो भी नहीं मिलता है। और आज भी उसके लिए कोई आ, वो नहीं बना है, कोई भी रोज़गार की नीति नहीं बनी है। इक्कीस साल हो गए इस राज्य को बने हुए, चौदह मुख्यमंत्री हो गए हैं इक्कीस साल में। इतना बड़ा झूठ हमारे साथ, इतनी बड़ी ठगी की गई है राजनीतिक तौर पर। आज तक रोजगार की कोई नीति नहीं बनी है, पर्यटन की नीति नहीं बनी है, स्वास्थ्य की नीति नहीं बनी है, शिक्षा की नीति किस तरह से होगा। शिक्षा का तो यहाँ प्रसार प्रचार बहुत पहले से था, लेकिन अब राज्य बनने के बाद क्या होना चाहिए था, राज्य बनने के बाद अल्टीमेटली क्या हुआ है कि कम से कम चार पाँच हज़ार स्कूल हमारे बंद हो गए हैं। कारण वहाँ से लोग पलायन कर चुके हैं, वहाँ पर छात्र संख्या है नहीं। तो ये तमाम सारी दुश्वारियों को लेकर राज्य की मांग की गई थी, लेकिन वो दुश्वारियाँ घटने की जगह बढ़ी हैं और उन दुश्वारी में कोई कमी नहीं हुई है। इसलिए हमारा आज भी आंदोलन, हम तो इन चीज़ों को लेकर आंदोलन करते रहे हैं और इस चुनाव में भी हम इन मुद्दों को लेकर जनता के बीच में जा रहे हैं।
सर, आपने कहा कि समस्याएं हैं, समस्याएं अधिकतर इस इस तरीके की समस्याएं पता है लोगों को, सबके दिमाग में है, ये समस्याएं उठ रही हैं, पलायन का है, बेरोजगारी की समस्या है। आपने एक बात कही पिचासी प्रतिशत ये पहाड़ी राज्य है। अगर हम सीटों की संख्या देखें, जो चुनावी गणित है, उसमें 36 सीटें जो है वो प्लेन्स से आ रही हैं। 50 लाख मतदाता करीबन करीबन प्लेन्स से आ रहा है। जो परिसीमन के बाद जो सीटें हैं वो प्लेन्स की बढ़ रही हैं। चार जो प्लेन्स के ज़िले हैं, जो मैदानी ज़िले हैं, उनमें सीटों की संख्या ज़्यादा है, पहाड़ी इलाकों में सीटों की संख्या कम है। उत्तराखंड क्रांति दल से जुड़ा इसका मेरा प्रश्न ये है कि आपकी पार्टी का जो हम लोग, हम मैं इसी राज्य से बिलोंग करता हूँ, बचपन में हम इसी UKD का नाम देखते थे, हर जगह लिखा रहता था, आप एक चूने से लिखा रहता था, पहाड़ों में लिखा रहता था और पहाड़ी राज्यों में इसका अच्छा खासा नाम हुआ करता था। आप पहले चुनाव में चार सीटें भी जीते। क्या आपको लगता है कि जो परिसीमन के कारण जो मैदानी इलाकों में सीटों का चलन बढ़ा है और वहाँ प्रभाव ज़्यादा बीजेपी का है, कांग्रेस का है और बीएसपी का भी एक टाइम पे था, इस कारण से उत्तराखंड क्रांति दल को समस्या जो हुई, ये आपको लगता है ऐसा है?
देखिए, परिसीमन हमारा जब राज्य बना था तो तब परिसीमन हुआ था, सत्तर सीटें हमको मिली थी, उसके हिसाब से परिसीमन हुआ था। 2004 में पूरे देश में परिसीमन हुआ, हमने उसका विरोध किया। हमने कहा कि आप इसको दोबारा परिसीमन मत करिए, हमारा 2002 में परिसीमन हुआ, चुनाव हुआ है। लेकिन हमारे यहाँ कांग्रेस की सरकार थी, वो इस बात को नहीं मानी, उन्होंने प्रस्ताव पारित करके नहीं भेजा। छत्तीसगढ़ में दोबारा नहीं हुआ जो हमारे साथ राज्य बना था, झारखंड में नहीं हुआ, पूर्वोत्तर राज्यों में दोबारा परिसीमन नहीं हुआ, क्योंकि उनकी राज्य विधानसभाओं ने प्रस्ताव पारित करके भेजा कि हमारे यहाँ परिसीमन करने की ज़रूरत नहीं है। हमने लड़ाई लड़ी, लेकिन अंततोगत्वा कांग्रेस की तब एन डी तिवारी की सरकार थी, उन्होंने हमारी बात नहीं मानी, हमने बहुत विरोध किया और नतीजा ये हुआ कि पहले पहाड़ से नौ सीटें कम हो रही थी और हमारे आंदोलन से तीन सीटें बच बच गई और छः सीटें कम हुई। अब नेक्स्ट इसके बाद का जो परिसीमन होगा उसमें सिनेरियो और ख़राब होगा और हमारी मांग है कि जैसे देश के दूसरे हिस्सों में, अंडमान निकोबार में, लेह लद्दाख में, नागर हवेली में केवल जनसंख्या के आधार पर परिसीमन नहीं हुआ है, चाहे वो एमपी की सीट का हो चाहे MLA की सीट का हो, बल्कि उसके साथ भौगोलिक परिस्थिति, भौगोलिक क्षेत्रफल को भी ध्यान में रखा गया है। और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में भी इसकी व्यवस्था है कि परिसीमन एज मच एज पॉसिबल जनसंख्या के हिसाब से किया जाना चाहिए। जहाँ ऐसा संभव नहीं है तो भौगोलिक क्षेत्रफल को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए। हमारी ये मांग है और अल्टीमेटली जब ने, नेक्स्ट परिसीमन होगा तो पहाड़ की सीटें और कम होंगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम इसके लिए लड़ेंगे और हम वहाँ की सीटों को कम होने नहीं देंगे।
आप कांग्रेस की बात करते हैं, कांग्रेस आप लगातार हमलावर है आपकी पार्टी कांग्रेस के प्रति कि बीजेपी कांग्रेस ने इस इस राज्य को लूटा खसोटा, आपके आपकी पार्टी के लगातार बयान आए हैं इस तरीके के। परंतु ये भी एक सच है कि आपकी पार्टी चाहे 2002 में है, बाहर से समर्थन देती है, आपके विधायक जीतते हैं तो पार्टी सरकार में सम्मिलित होते हैं, मंत्री बनते हैं, आप उनको पार्टी से निष्कासित करते हैं परंतु वो मंत्री बने रहते हैं, ऐसा दो बार होता है। आपकी पार्टी का 2012 में विघटन होता है, दो अलग-अलग पार्टियां बनती हैं, तो आप ये ज़रूर कहते हैं कि हम लोग संघर्ष करेंगे, परंतु जैसे ही विधानसभा चुनाव पूरे होते हैं ऐसा दिखाई देता है, बाहर से लोग कहते हैं कि उत्तराखंड क्रांति दल जो संघर्ष की बात कर रहा है वो संघर्ष केवल चुनाव के पहले दिखाई दे रहा है, वो सदन में जाके नहीं दिखाई दे रहा है, वो पार्टी के खिलाफ उतने मुखर सदन में जाकर क्यों नहीं होते हैं?
सदन में अगर आप 2002 से लेके 2007 का विधानसभा की कार्रवाई का अवलोकन करेंगे तो आप पाएंगे कि हम चार विधायक थे और हम लोगों ने ज़बरदस्त वहाँ ना बाहर से, तब बाहर से समर्थन था, अंदर से तो सवाल ही नहीं पैदा होता। हमने पूरी लड़ाई लड़ी है, उस लड़ाई में हमारा परिसीमन की लड़ाई भी हमने विधानसभा में भू कानून को लेकर विधानसभा में बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये मसले उठाए हैं। अब रहा सवाल कि आ, पार्टी में ये ज़रूर हुआ है कि कभी-कभी होता है, हर पार्टी में होता है, दुर्भाग्य से हमारे यहाँ भी हुआ, मन मतभेद हुए और उससे पार्टी कमज़ोर हुई और उसी का नतीजा ये हुआ कि हमारा जो जनाधार था वो घटा और लोगों में विश्वास कम हुआ, इसलिए उसको हम अपनी गलती मानते हैं। और अब इस वक्त जो है सारे लोग इकट्ठा हैं, सब लोगों ने मेहनत की है और मैं समझता हूँ कि अभी बहुत अच्छी स्थिति होगी और हम लोगों ने ऐसी व्यवस्था बनाई है कि कोई भी पार्टी के फैसले के बाहर न जाए और जो जाएगा तो उसको हम फिर पार्टी के पार्टी उसके खिलाफ कार्रवाई करेगी।
एक सवाल और उठता है जो हम हमसे जो लोगों ने, हमने जब बताया उन्हें कि आपसे बात होगी तो उन्होंने कहा कि ज़रूर पूछेगा। एडी जी, आप एक समय पे जब यूपी था आप पहाड़ की आवाज़ माने जाते थे, आप तीन बार यहाँ से यूपी विधानसभा पहुंचे अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, एक बार आप 2002 में चुनाव भी जीते, उसके बाद तीन चुनाव में आपको हार का सामना करना पड़ा। हरीश रावत जी के सामने आप एक एमपी का चुनाव भी हारे जो बहुत सीमित अंतर से, तो आपको एक बहुत बड़ा नेता माना जाता था। पूरा परिप्रेक्ष्य समझाने के लिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि उन्नीस सौ छियानवे में एक ऐसा दौर आया जब आपने कहा हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, जब तक ये पहाड़ को हम, हमारे उत्तराखंड को राज्य नहीं मिलेगा हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। आपका ये बयान भी था कि इसकी वजह से हमको बहुत घाटा हुआ, क्योंकि उस समय आपने एक निर्णय लिया परंतु लोगों जो वोट था वो बट गया। आप ये वक्त ऐसा दोबारा आया है जब एडीजी चुनाव लड़ने से इनकार कर रहे हैं, क्या कारण है इसके पीछे?
मेरे चुनाव न लड़ने के दो कारण हैं। एक तो मैं चुनाव लड़ता तो मैं अपने क्षेत्र में ही सीमित रह जाता, सभी जगह चुनाव का प्रचार मैं नहीं कर सकता था। दूसरा, बहुत साफ और स्पष्ट है कि आज का जो चुनाव है वो इतना महंगा, खर्चीला और सिद्धांत विहीन धन बल शराब का, ये तमाम सारी होगी जो मे, मेरे बस की बात नहीं, मेरे सिद्धांत के खिलाफ है। इसलिए हमने चुनाव न लड़ने का फैसला किया है। एक तो पार्टी का प्रचार सब जगह कर सकूं और दूसरा मेरे मैं मैं इस चुनाव की राजनीति में जो वर्तमान में हो गई है चुनाव का जो न, वो चलन है, वो उसको मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता, उसको मैं अपने सिद्धांत के खिलाफ मानता हूँ, इसलिए मैंने चुनाव नहीं लड़ा।
परंतु जब आप ऐसी बात कहते हैं कि ये मेरे सिद्धांतों के खिलाफ है, पर आप अपनी पार्टी के अध्यक्ष हैं, आपकी पार्टी चुनाव लड़ रही है, तो इसमें एक संदेश नहीं जाता कि ये चुनाव राजनीति इतनी गंदी हो गई है कि हम इसमें भाग नहीं लेना चाहते, तो आप उतनी क्षमता से, उतनी ताकत से कैसे लड़ पाएंगे फिर?
देखिए, हमारे प्रत्याशी चुनाव बहुत कायदे से, शिद्दत से लड़ रहे, लड़ रहे हैं। ये ज़रूर है कि वो भी धन बल का या शराब का या पैसे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैं एक जनसभा में गया था भीमताल में, हमारा प्रत्याशी लड़ा है, तो उन लोगों ने एक नारा दिया है, न दारू से न नोटों से, हम जीतेंगे वोटों से। हमारे सभी जगह के प्रत्याशी अपने ईमानदारी से, अपने काम के बल पर और अपने मुद्दों के बल पर चुनाव लड़ रहे हैं और हमें उम्मीद है कि Uttarakhand की जनता जिस तरह से ये गंदगी आ गई है चुनाव में, उस गंदगी को ठीक करने के लिए उत्तराखंड क्रांति दल का साथ देगी।
ये गंदगी क्यों आई है, इसका क्या कारण मानते हैं?
इसके दो, इसके दोषी दोनों राष्ट्रीय दल हैं, भाजपा और कांग्रेस। किसी तरीके से उनको चुनाव जीतना है और हमारी पीढ़ी बर्बाद हो गई है, हमारा समाज खराब हो गया है। एक महीने शराब पिला के उनको, उनसे प्रचार कराते हैं और एक महीने बाद वो बेरोजगार हो जाते हैं, तो फिर दूसरे तीसरे अपराध करने लगते हैं। तो ऐसी कई पीढ़ियाँ हमारी बर्बाद हो गई हैं। ये भाजपा और कांग्रेस ने जो राजनीति की है, चुनाव की राजनीति, गंदी राजनीति की है, उससे न केवल यहाँ का राजनीतिक माहौल बिगड़ा है, बल्कि सामाजिक माहौल भी बहुत ख़राब हुआ है। हम इसके खिलाफ भी इस चुनाव अभियान में ये आंदोलन चला रहे हैं।
थोड़ा आपकी पार्टी के इतिहास के ऊपर नज़र डालें तो आप 2012 में जो दो सॉरी 2002 में जो चुनाव लड़ते हैं उसमें आपको चार विधायक की सीट मिलती है। हालांकि आप तीसरे नंबर पे तब भी नहीं रहते हैं, तब बीएसपी सात सीटें जीतती है। आपका वोट प्रतिशत तब रहता है पाँच दशमलव चार नौ। उसके बाद 2007 में आपके तीन विधायक, वोट प्रतिशत तीन दशमलव सात। दो हज़ार बारह में केवल एक विधायक, एक दशमलव नौ तीन, और 2007 में आपका वोट प्रतिशत एक प्रतिशत से भी कम हो जाता है। आपके एकमात्र विधायक जो पार्टी से लगातार जीत रहे थे वो भी यमुनोत्री सीट से जो जीते थे, अब धनौल्टी से जीते थे, वो भी अब भाजपा में आ चुके हैं, प्रीतम सिंह जी। और मतलब ये लगातार गिरने का कारण क्या है कि आप ये कह रहे हैं कि धनबल की कमी है, ये सब कुछ है, ये तो पहले भी रहा होगा, परंतु आपका नाम था, आप एक पावर माने जाते थे कि अगर दो बार आपके ऐसा आपके पास मौका आया कि सरकार आपके समर्थन से, आपके जोड़ से चली, तो अब परिस्थितियों में विशेष क्या परिवर्तन हुआ है जो आपको लगता है?
विशेष परिवर्तन ये हुआ है कि जैसा मैंने कहा कि हमारी पार्टी में भी मतभेद हुए और पार्टी टूटी, गुट बने, तो एक तो इस फेरे हम लोगों ने सारे गुट फुट ख़त्म कर दिए हैं, पार्टी एक होके एक आवाज़ से लड़ रही है। दूसरा भी ये है कि जो राजनीतिक परिदृश्य है और लोगों की सोच में भी फर्क आया है। वो समझने लगे हैं कि आज एक सीट से भाजपा वाला कांग्रेस में सम्मिलित हो रहा है, कांग्रेस वाला भाजपा में सम्मिलित हो रहा है। माने उन्हें जनता से, जनता के सरोकारों से कोई मतलब नहीं है। उन्हें एन केन प्रकार चुनाव जीतना है, कोई सिद्धांत नहीं है, कोई मूल्य नहीं है। तो इस बात को जनता देख रही है। इस चुनाव में जनता इस बात को शिद्दत से महसूस भी कर रही है कि भाई ये केवल राजनीति करते हैं, सत्ता की राजनीति करते हैं और अपने और अपनी पार्टी का भला करते हैं, जनता का भला नहीं करते हैं। और अगर जनता का भला कोई कर सकता है, लड़ाई कोई लड़ सकता है तो उत्तराखंड का अंदर लड़ सकता है। इसलिए अभी जनता की भावनाएं बदली हैं, इसके हिसाब से हमें उम्मीद है कि अभी हमारा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा होगा।
एक दिक्कत आपकी पार्टी में नेताओं, चेहरों को लेकर रहती है कि बीजेपी कांग्रेस की ये बात तो आपने कही कि वो जोड़ते हैं, पर वो जोड़ने घटाने से कम से कम उनके पास एक नया चेहरा, एक नए मेंबर, एक एक दिखता है कि वो कोशिश कर रहे हैं। परंतु उत्तराखंड क्रांति दल में ऐसा नहीं दिखाई देता कि आप दूसरे दलों से, दूसरे दलों से ना भी तो समाज से उन नेताओं को खड़े करें, नए चेहरों की कमी दिखाई देती है, हमसे कई लोगों ने कहा। इस तरफ आपका कितना ध्यान है?
अभी आप हमारी जो प्रत्याशियों की सूची देखेंगे तो उसमें सेवेंटी परसेंट युवा है, नए लोग हैं और करीब करीब मैं समझता हूँ कि बीस पच्चीस प्रतिशत महिलाएं हैं, वो भी युवा हैं। तो हम लोगों ने अभी इस ट्रेंड को भी बदला है। ये <clears throat> युवा जो अब क्षेत्र में काम कर रहा है, जो उत्तराखंड के सिद्धांत, उत्तराखंड क्रांति दल के सिद्धांतों से इत्तेफाक रखता है, उसको हमने आ, मौका दिया है। और मैं समझता हूँ कि वो युवा और महिलाएं मिलके और उत्तराखंड क्रांति दल को बहुत बड़ी ताकत देंगे और अभी उत्तराखंड क्रांति दल की स्थिति बढ़िया रहेगी, मजबूत रहेगी।
एक चीज़, एक दिक्कत जो यह है कि आज जनवरी के महीने में खबरें आ रही थी कि उत्तराखंड क्रांति दल सत्तर सीटों पे लड़ेगा, फिर बाद में जब लिस्ट आई तो दिखता है कि उन पचास सीटों पर आप कैंडिडेट खड़े कर पा रहे हैं, दो पर आप बाहर से समर्थन दे रहे हैं, लाल कुआं की सीट पे भी आप बाहर से ही समर्थन दे रहे हैं। तो ये अगर ये ये संदेश जाएगा कि पार्टी अभी इस लेवल पे भी नहीं है कि सत्तर सीटों पे चुनाव लड़ पा रही है, तो उससे एक संदेश गलत जाता है, ऐसा दिखाई देता है कि पार्टी कमज़ोर है। उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो स्पष्ट है, हम लोगों ने कोशिश की थी कि हम पूरे सत्तर सीटों में चुनाव लड़ेंगे। फिर जो हमारे जो उत्तराखंड के सरोकारों से लड़ने वाले दल थे, संगठन थे, उनसे भी हमारी बातचीत चल रही थी, तो उसमें थोड़ा विलंब हुआ और अल्टीमेटली जो हमारी जो स्थिति बनी वो अड़तालीस उनचास सीटों में चुनाव लड़ने की बनी है। हम उससे संतुष्ट हैं। हम ज़बरदस्ती किसी को लड़ाना नहीं चाहते हैं। वो अगर वो सक्षम नहीं है, उसने काम नहीं किया है, तो खाली खाना पूर्ति के लिए उसको लड़ाना ठीक नहीं है। इसलिए हमने ठोक बजा के उनचास पचास सीटों में चुनाव लड़ा है।
एक थोड़ा सा और दिखाई देता है कि हरीश रावत जो मुख्यमंत्री के ऑफिशियल नहीं है अभी भी कैंडिडेट, पर एक बड़े नेता है कांग्रेस के, उस सीट से आप बाहरी समर्थन तो दे रहे हैं पर आप लड़ नहीं रहे हैं। दूसरा यही 2016 के उपचुनाव में भी हुआ जब आपने कैंडिडेट नहीं उतारा मुख्यमंत्री जो चुनाव, जब हरीश रावत चुनाव लड़े, तो ऐसा दिखाई देता है कि क्योंकि आप पार्टी में इन्वॉल्व रहे हैं, कई बार आप सरकार में इन्वॉल्व रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस की बनी, तो क्या चुनाव के बाद ऐसे कुछ समीकरण बन सकते हैं कि आप कांग्रेस के साथ या बीजेपी के साथ जाएं, ऐसा कुछ सोचा है आपने?
बिल्कुल सोचा है, हम नहीं जाएंगे, न बाहर से समर्थन देंगे न अंदर से समर्थन देंगे। हमारी जो भी ताकत होगी उसके बिना पर हम लड़ेंगे और Uttarakhand के सरोकारों के और मुद्दों को लेके हम अलग से अपनी ताकत आगे रखेंगे। हम किसी दल की सरकार बनाने या गिराने के खेल में सम्मिलित नहीं होंगे, कतई नहीं होंगे।
मतलब ऐसी स्थिति बनती है कि दो सीट चाहिए, चार सीट चाहिए, एक भी एक ऐसा मत बढ़ता है कि नहीं बनती किसी की सरकार और पाला गेंद आपके पाले में आती है, तब भी क्या आपका निर्णय बरकरार रहेगा या आप आपके कोई ऐसी मांगे हो जिन पर आप जाएंगे उनके साथ कि ग्यारह बिंदु मांगे हैं और ऐसा कुछ है?
हमारे नौ बिंदु पर हमने समर्थन दिया था, उसका हमको बहुत ख़राब एक्सपीरियंस रहा है। चाहे दो की कमी हो, तीन की कमी हो, हमारे दो हो तीन हो, हम किसी भी स्थिति में सरकार का समर्थन किसी भी हमें पता है कि हम इन मुद्दों के आधार पर समर्थन देंगे, वो मुद्दे कभी ये लोग पूरे करने वाले नहीं हैं। इसलिए हम हम ये कह कह सकते हैं, अगर जैसे आपका हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है वैसे ये, लेकिन फिर भी अगर इस, ऐसी स्थिति आएगी तो हम कहेंगे हम हमारा मुख्यमंत्री बनाओ और सरकार हम चलाते हैं।
आप मुख्यमंत्री की मांग करेंगे अगर ऐसा?
बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
कांग्रेस का घोषणा पत्र रिलीज होता है, चार धाम चार काम की बात होती है, चार लाख युवा रोजगार, सिलेंडर पाँच सौ में मिलेगा। नरेंद्र मोदी जी लगातार रैली कर रहे हैं श्रीनगर में, अल्मोड़ा में, वो भी बात करते हैं कि हमने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, चार धाम प्रोजेक्ट बनाया और मोदी धामी सरकार की बात होती है। आपका घोषणा पत्र की तरह मैं पूछना चाहूँगा कि आपके वो मुख्य बिंदु क्या हैं जिस पर आप लोगों से कह रहे हैं कि हमें वोट दीजिए?
मुख्य बिंदु वही है, राजधानी का सवाल है, बेरोजगारी दूर करने का सवाल है, पलायन रोकने का सवाल है, शिक्षा और स्वास्थ्य की व्यवस्था सुधारने का सवाल है, गांव में लोगों को इनकम देने का सवाल है। ये तमाम सारे सवाल हैं। हमने बिल्कुल साइंटिफिकली उसको वो करके हमने जनता के सामने वो घोषणा पत्र रखा। सबसे पहले हमने घोषणा पत्र दिया है और उसी पर हम काम करेंगे, उसी पर हमारी लड़ाई जारी रहेगी।
राहुल गांधी जी आते हैं दुनिया में, कहते हैं हम लोकल शिल्प को बढ़ावा देंगे, तो वो एक तरीके का शायद आप उससे समर्थ आप उससे सहमत नहीं होंगे कि ये कोई उत्तर है, परंतु एक उत्तर है। आप समस्या तो बता रहे हैं कि पलायन की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, आपने ये भी कहा कि हमने एक साइंटिफिकली रोड मैप दिया है। मोटा मोटी अगर समझा सकें कि पलायन रोकने के लिए आप क्या करेंगे अगर आपको मौका मिलता है?
एक मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ। हमने कहा है कि पलायन होने के क्या कारण हैं। सबसे पहला है कि आजीविका नहीं है, सस्टेनेबल इनकम गांव में नहीं है। दूसरा दूसरा उसके बाद फिर रोज़गार का सवाल आता है, स्वास्थ्य का, चिकित्सा का सवाल आता है। तो हमने कहा है कि हम गांव में लोग रुकें, उसके लिए उनको हम आमदनी का जरिया देंगे। क्या देंगे? जो गांव में रह के कृषि करेगा उसको हम मनरेगा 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 की तर्ज पर हमको अलग से पैसा देंगे देंगे उसको। जो किसानी करेगा, जितने दिन किसानी करेगा उतने दिन का पैसा हम देंगे। इसी तरह से उस उसकी गृहिणी अगर पशुपालन करती है, हमारी पारंपरिक कृषि और पशुपालन का हमारा पुराना धंधा, उसको भी हम मनरेगा की तर्ज पर अलग से स्टाइपेंड देंगे, अलग से वो देंगे, ताकि वो गांव में रह के खेती करें, पशुपालन करें और गांव से पलायन करने की नौबत ना आए। उसके बाद और जो उसको इंफ्रा चाहिए और जो फैसिलिटी चाहिए, चाहे वो शिक्षा की हो, स्वास्थ्य की हो, तो वो वो स्वास्थ्य की और शिक्षा की व्यवस्था भी हम करेंगे। तो इस तरह से पलायन रुकेगा। हमारा मोटा मोटा ये करना है।
बड़ी घोषणाएं जैसे हैं, आम आदमी पार्टी आती है, कहते हैं तीन सौ यूनिट देंगे। आम आदमी पार्टी का आना एक आपके लिए गेम चेंजर थोड़ा बहुत दिखाई देता है, क्योंकि उनका नाम थर्ड पार्टी के रूप में आने लग गया है अब, जैसा कभी उत्तराखंड क्रांति दल का आता था। और आप लोग चाहते हैं कि आए, कि आप यहाँ की एक बड़ी पार्टी हैं, जैसे कि आपके साथ ही झारखंड बना इसी राज्य के साथ, और झारखंड मुक्ति मोर्चा जैसी पार्टियां बनी। बाकी जगह तो हम पुराने एग्जाम्पल हैं, वो सब स्टेब्लिश्ड पार्टियां हैं। आपके साथ आपने एक बयान दिया था, मैं आपका पुराना एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें उन्होंने कहा, आपने कहा मेरी गलती है, यह मेरी गलती है कि यहाँ नहीं हुआ। तो क्या कारण रहा कि Uttarakhand की एक क्षेत्रीय पार्टी जिसके पास पूरा यह कहने का अधिकार है कि हमने आंदोलन लड़ा, हमने बनाया, उसको जनता का समर्थन नहीं मिल पा रहा है, इसका इसका कोई कसूरवार या कोई जिम्मेदार आप ठहराते हो या उसकी कोई जिम्मेदारी तय होती है उत्तराखंड क्रांति दल पार्टी में?
मैंने कहा ये हमारी, मेरी क्या, मे, मेरी सहित हमारी गलती रही है कि हम जनता को लामबंद नहीं कर पाए, जनता को समझा नहीं पाए कि ये बारी बारी से उत्तर Uttarakhand को लूट रहे हैं, इनको यहाँ से हटाओ। अब एक तीसरा पार्टी का भी आपने जिक्र किया है, तीसरी पार्टी को भी ये मौका इसलिए मिला है कि हम कमज़ोर हुए, तो तीसरी वो भी दिल्ली की पार्टी है। ये दिल्ली से ये आके यहाँ मुनीम रखते हैं, मुख्यमंत्री नहीं होते हैं, उनके मुनीम होते हैं। ये दिल्ली में बैठे हैं सेठ जी और मुनीम भेज देते हैं यहाँ, वो मुनीम उनके इशारे पे काम करता है और जितना वो चाहते हैं उतना काम करता है और वसूली करके वहाँ भेजता है। जिस दिन वो कमज़ोर हो जाता है वसूली में तो दूसरा मुनीम बिठा दिया जाता है। तो ये चीज़ें समझाने में अब जनता को समझ में ज़रूर आ रहा है और इस चुनाव में हम लोग इसको व्यापक रूप से प्रचारित भी कर रहे हैं। और जो आपने शुरू अपना सवाल पूछा कि कमी किसकी मानते हैं, तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन उन कारणों में नहीं जाना चाहता। मैं पुनः कहना चाहता हूं कि हमारी गलती है, हमारी कमी रही होगी जिसके कारण जनता में गलत संदेश गया या जनता को हम समझा नहीं पाए, यही मैं कह सकता हूं।
एक और प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा कि जब हम हम इस दौरान पूरे Uttarakhand में घूमे, हमने बड़े बड़े बैनर देखे, चाहे वो आम आदमी पार्टी के हों चाहे बीजेपी के हों, आप आप लोगों का बार बार कहना है कि हमारे पास धन बल का समर्थन नहीं है, तो आप क्या तरीका इस बार अपना रहे हैं प्रचार करने का? क्योंकि पुराना अब वर्चुअल रैली होने लग गई हैं, हेलीकॉप्टर यात्राएं होती हैं, वो आप नहीं कर सकते हैं। क्या तरीका इस बार अपना रहे हैं कि अपनी बात आप जनता तक पहुंचा सकें?
हमारे, हम जहाँ जहाँ चुनाव लड़ रहे हैं वहाँ पर क्षेत्रीय स्तर पर हमारा प्रत्याशी इन अपने ढंग से, अपने संसाधनों से और इन मुद्दों को लेके जनता के बीच में जा रहा है। और जो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है उसको भी हमने अभी ठीक ठाक किया है और कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी हम प्रचार कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि आप जनता सुनने को भी तैयार है, समझने को भी तैयार है और हमें अभी इसीलिए अच्छे रिजल्ट की उम्मीद है।
आपको क्या लगता है कितनी सीटें आएंगी इस बार उत्तराखंड क्रांति दल की?
उत्तराखंड क्रांति दल की मैं आपको हाइपोथेटिकल तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन हम 20 सीट से ऊपर आएंगे।
आप 20 सीट पर जमकर लड़ रहे हैं। कुछ कुछ आपके इलाके थे जैसे रानीखेत द्वाराहाट का इलाका था, वहाँ आप मजबूत समझे आते थे, आप यहाँ देवप्रयाग के इलाके में मजबूत समझे आते थे। पुराना प्रश्न है, मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ क्योंकि उसको रेखांकित करना चाहता हूँ कि ऐसा लगता है कि जो प्लेन्स की सीटें हैं वहाँ जो उत्तराखंड क्रांति दल को, क्योंकि वही बड़ी हैं और उन्हीं में उनका लगता है कि वो कमज़ोर दिखाई देती हैं, पहाड़ में उनकी फिर भी बात होती है। एक तो पुराना पुराने लोगों में वहाँ पहचान है उत्तराखंड क्रांति दल की। क्या आपको महसूस होता है कि आप प्लेन्स में थोड़ा कमज़ोर दिखाई देते हैं या यहाँ उस तरीके से आपकी बात नहीं होती है?
हाँ, निश्चित तौर पर संगठन कमज़ोर है वहाँ और हमारे प्रत्याशी भी वहाँ से चुनाव लड़ने में सक्षम नहीं है, इसलिए <clears throat> जो हमारी पुराने प्रभाव की सीटें हैं उस पर तो हम काफ़ी मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन <clears throat> तराई में भी जहाँ पर जैसे काशीपुर है, किच्छा है, इन जगहों पर हम लोगों ने काफ़ी अच्छी तैयारी की है। दो तीन सीटें हम हरिद्वार में लड़ रहे हैं और संगठन भी जितना हमारे पास संगठन है, जितनी हमारे पास ताकत है, उसके हिसाब से हमने वहाँ प्रत्याशी खड़े किए हैं, उनका भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा आएगा।
एक आखिरी प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा, आप बार बार ये कहते हैं कि कांग्रेस और बीजेपी यहाँ की, एक तरफ से आप कह रहे हैं कि उन्होंने आपको उन्होंने इस राज्य को लूटा खसोटा है, और अभी वर्तमान में वो दोनों पार्टियां ऐसी दिखाई दे रही हैं कि यहाँ वो मुख्य लड़ाई में हैं। पिछली बार आपके एक विधायक, चाहे Diwakar Bhatt जी हों या प्रीतम जी हों, वो दोनों पार्टियों में चले जाते हैं। आप कैसे इंश्योर करेंगे कि इस बार आपके विधायक टूट के वहां ना जाएं? क्योंकि पुराना इतिहास थोड़ा सशंकित करने वाला है, साफ कहें तो लोग कहते भी हैं कि अगर जीतेंगे तो क्या भरोसा भाई कल वहां चले जाएं। तो आप कैसे इंश्योर करेंगे कि आपके विधायक टूट के मंत्री बनने के लालच में दूसरी पार्टियों में न चले जाएं?
Lallantop काफ़ी पॉपुलर चैनल है, मैं देखता रहता हूँ। मैं आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट करना चाहता हूं कि वो स्थिति अभी नहीं आएगी। चुनाव का रिजल्ट कुछ भी होगा, हमारी पार्टी की आइडेंटिटी, हमारी पार्टी के सरोकार, हमारे पार्टी का संघर्ष बिल्कुल अलग आपको दिखाई देगा और आप ही Lallantop ही मुझसे आके कहेगा कि हाँ आपने ठीक कहा था।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमसे बात की, धन्यवाद।